Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज भी हम बात करेंगे Vipin Tripathi Kumaon institute of technology Dwarahat cut off 2023-2024 all category all branch Uttarakhand BTech government college admission cut off first round and after first round, मतलब फर्स्ट राउंड और आफ्टर फर्स्ट राउंड मतलब सेकंड राउंड या फिर जो स्पॉट राउंड होती है उनकी बात करेंगे हम सिविल ब्रांच की। तो इसी ब्रांच मैंने आपकी आपके लिए वीडियो डाल चुका हूँ मैं, फिर भी आप देख सकते हो एक बार। अब हम बात आज हम बात करेंगे सिविल ब्रांच की। तो अगर आपको BTKIT college DWARAHAT में अगर आपको सिविल लेनी है तो आपकी जो सबसे पहले हम बात करेंगे रैंक कितनी जाती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल कैटेगरी की जो स्टूडेंट है, अगर आपकी सब कैटेगरी आर्म फोर्स में आती है और Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है BTKIT college DWARAHAT में, अगर मेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है two lakh seventy eight thousand three hundred eighty one. तो इतनी रैंक होनी चाहिए अगर आपको BTKIT college में सिविल ब्रांच लेनी है तो आपको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो जाएगी। और जनरल कैटेगरी में ही सब कैटेगरी की जो सब कैटेगरी जिनकी एफ एफ में आती है Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है मेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है six lakh ninety two thousand six hundred fifty six. तो अगर आपकी इतनी रैंक है तो आपको फर्स्ट राउंड या फिर सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो जाएगी BTKIT college DWARAHAT में। और जनरल कैटेगरी में हम बात करेंगे जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है और Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं और सिविल अगर ब्रांच लेनी है मेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है one lakh sixty nine thousand one hundred twenty four. अगर आपकी इतनी रैंक है तो फर्स्ट राउंड में ही आपकी सीट अलॉट हो जाएगी BTKIT DWARAHAT में। तो अगर आपकी इतनी रैंक है तो आप सी एस के लिए भी ट्राई कर सकते हो और इलेक्ट्रिकल ई सी के लिए भी ट्राई कर सकते हो। तो अगर आपकी इतनी रैंक है तो ट्राई कर सकते हो आप और ब्रांच के लिए। अगर आपको सिविल अगर आपको सिविल नहीं चाहिए और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अगर ई सी और सी एस लेनी है तो ट्राई कर सकते हो आप फर्स्ट राउंड में। और जनरल कैटेगरी में हम बात करेंगे फीमेल कैटेगरी की। अगर आ, आपकी सब कैटेगरी जनरल में आती है Uttarakhand रीजन से बिलोंग करती हैं और सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है BTKIT college DWARAHAT में फीमेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है two lakh sixty three thousand eight hundred forty four. तो ये तो ही फर्स्ट राउंड की बात। और सेकंड राउंड में अगर आपकी थ्री लाख फोर लाख के आसपास में रैंक है, फाइव लाख सिक्स लाख के आसपास में अगर रैंक है, तब भी आपको BTKIT college DWARAHAT में सिविल अलॉट हो जाएगी फर्स्ट राउंड या फिर सेकंड राउंड। फर्स्ट राउंड में अगर अलॉट नहीं होती है फोर लाख थ्री लाख वालों को, तो आपकी जो अगर रैंक अगर फोर लाख फाइव लाख से भी ऊपर है तो आपको स्पॉट राउंड में कंफर्म है कि आपकी सीट जो है BTKIT college DWARAHAT में सिविल ब्रांच में अलॉट हो जाएगी। और जनरल कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी टी एफ डब्ल्यू में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, अगर आपको सिविल लेनी है BTKIT college DWARAHAT में मेल है तो आपकी जो रैंक जाती है T F W T F W वाले जो स्टूडेंट है one lakh fifty two thousand one hundred fifteen. तो इतनी आपकी रैंक होनी चाहिए अगर आपको टी एफ डब्ल्यू की सीट चाहिए BTKIT college Dwarahat में सिविल ब्रांच में। तो हम बात करेंगे ओबीसी कैटेगरी के जो स्टूडेंट है, अगर आपकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है, मेल है, तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है two lakh fifty three five lakh two lakh five thousand three hundred eighty five. तो इतनी अगर आपकी रैंक है तो आपको सिविल जो सिविल ब्रांच है आपकी अलॉट हो जाएगी B T K B T K I T college Dwarahat में। ओबीसी कैटेगरी में फीमेल कैटेगरी की बात करेंगे जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं। सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है और फीमेल है, आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है three lakh seventy two thousand six hundred forty four. इतनी आपकी रैंक है तो आपको सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच आपको अलॉट हो जाएगी BTKIT college Dwarahat में। एससी कैटेगरी के जो स्टूडेंट है, अब हम उनकी बात करेंगे जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं। सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है, मेल है, तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है four lakh fifty five thousand eight hundred thirty six. अगर आपकी इतनी रैंक है तो आपको सिविल जो है अलॉट हो जाएगी BTKIT college Dwarahat में। अब एससी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उनकी बात करेंगे जिनकी सब कैटेगरी आर्म फोर्स में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं। सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है, मेल है, आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है five lakh sixty seven thousand six hundred sixty eight. इतनी अगर आपकी रैंक है तो आपको BTKIT college में सिविल जो ब्रांच है वो अलॉट हो जाएगी। और एससी कैटेगरी में फीमेल की बात करेंगे जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करती है। सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है, फीमेल है, तो आपकी जो रैंक होनी चाहिए वो होनी चाहिए five lakh nine thousand two hundred thirty one. इतनी अगर आपको रैंक है तो आपको जो सिविल ब्रांच है वो अलॉट हो जाएगी BTKIT college Dwarahat में। एससी कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है और आउटसाइड Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, सिविल अगर आपको ब्रांच लेनी है, मेल है, आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है two lakh forty two thousand seventy two. ठीक है, इतनी अगर आपकी रैंक है तो आपको सिविल जो है फर्स्ट राउंड में अलॉट हो जाएगी BTKIT college Dwarahat में। अब बात करेंगे हम एसटी कैटेगरी के जो स्टूडेंट है जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं। सिविल इंजीनियरिंग अगर आपको ब्रांच लेनी है BTKIT college Dwarahat में, मेल है, आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है three lakh eighty eight thousand seven hundred. ठीक है, तो इतनी अगर आपका ब्रांच चाहिए, इतनी अगर आपकी रैंक है तो आपको जो है सिविल जो ब्रांच है वो आपको अलॉट हो जाएगी BTKIT college Dwarahat में फर्स्ट राउंड में। और एसटी कैटेगरी में फीमेल की बात करेंगे हम, एसटी कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, सिविल लेनी है और फीमेल कैटेगरी है, तो आपकी जो जेंडर अगर आपका फीमेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है five lakh ninety nine thousand two hundred thirty one. ठीक है, five lakh nine thousand two hundred thirty one अगर आप कितनी रैंक है तो आपको BTKIT college Dwarahat में सिविल जो ब्रांच है वो अलॉट हो जाएगी। तो ये तो हुई इस ईयर की कट ऑफ जो जा सकती है आपकी सिविल ब्रांच के लिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ प्रीवियस ईयर की जो कट ऑफ गई थी वो दिखाता हूँ। तो ये है प्रीवियस ईयर की कट ऑफ, इसका भी चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो इसको भी आप कंपेयर कर लेना आपस में। अगर आपकी यहाँ तक की अगर आपकी रैंक है तो आपको सिविल जो है branch BTKIT college में अलॉट हो जाएगी, फर्स्ट राउंड या फिर सेकंड राउंड या फिर स्पॉट राउंड में। तो आप ट्राई तीनों राउंड करना। और ये है इस ईयर की जो आपकी CUT-OFF जा सकती है सिविल ब्रांच के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपनी फेसबुक आईडी और इंस्टा आईडी का लिंक दे रखा है, उस पर भी आप फॉलो कर सकते हो। अगर आपको मैं यूट्यूब पे कमेंट का रिप्लाई ना मिले तो इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे आ सकते हो, मैं आपको वहाँ भी आपको बता सकता हूँ। तो आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी मैसेज कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, तो आप चेक कर लेना। Thank you so much student, आपने वीडियो को पूरा एंड तक देखा। आई होप मैं आपको अच्छे से समझा सका। अगर आपको अच्छे से समझ में आया हो तो आप कमेंट ज़रूर करना नीचे से। अगली वीडियो में हम बात करेंगे केमिकल और मैकेनिकल की जो ब्रांच है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।